हेलो, गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो आप लोग। देखो आजकल एक नया टॉपिक चल रहा है Black Fungus और White Fungus. तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे इस आर्टिकल में आज कि आखिर Black Fungus और White Fungus है क्या, इन दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस हैं और जो भी इसके बारे में हमारे से रिलेटेड काम की न्यूज़ है उन सबको हम सारे टॉपिक को यहाँ पर कवर आउट करने वाले हैं। क्योंकि देखो जैसे अभी रिसेंटली सरकार ने काफ़ी सारे जो हमारे स्टेट हैं उन्होंने मतलब इस चीज़ को महामारी भी घोषित कर दिया है कि Black Fungus वो काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, बहुत तेज़ी से केसेस हैं वो इसके आते जा रहे हैं। तो सरकार चाहती है कि भाई Corona की तरह सिचुएशन ख़राब नहीं हो, इससे पहले कि हम इसके बारे में स्टेप उठा लें। देखो मैं एक चीज़ बता दूँ आपको कि Black Fungus और White Fungus इन दोनों का ही गाइस ट्रीटमेंट पॉसिबल है, ठीक है। तो इसके लिए एक चीज़ आपको पहले क्लियर हो जानी चाहिए कि दोनों का ट्रीटमेंट पॉसिबल है, यानी वो सिचुएशन नहीं है कि भैया इनका ट्रीटमेंट नहीं है, इनका ट्रीटमेंट पॉसिबल है। हाँ गाइस देखो ये कि Black Fungus थोड़ा अभी काफ़ी दिनों हो गए चलते हुए और White Fungus के अभी दो तीन दिन में ही न्यूज़ में आए। इसके जो कुछ केसेज हैं वो गाइस पटना में देखे गए हैं। सबसे पहले पटना जो Bihar में है वहाँ पर इसके कुछ केसेस देखे गए हैं। तो उनके बारे में आज हम जानेंगे कि ब्लैक और व्हाइट में डिफरेंसेस क्या हैं, कौन सा ज़्यादा खतरनाक है और हमें इससे बचने के लिए क्या क्या स्टेप उठाने चाहिए। और एक सबसे बड़ा क्वेश्चन ये होता है कि ये सर कम्युनिकेबल डिजीज़ है, संक्रामक है या फिर असंक्रामक यानी गैर संक्रामक डिजीज़ है, तो वो भी हम जानेंगे इन दोनों के बारे में। यानी जो भी सारे एंगल्स हैं एक एक करके वो सारे हम कवर करने वाले हैं। जैसे देखो हम बात करेंगे तो इंटरनेशनल जो न्यूज़पेपर हैं उनमें भी मतलब काफ़ी हाईलाइट किया गया कि भाई India में बहुत तेज़ी से है वो Black Fungus स्प्रेड होता जा रहा है। एक तरीके से अभी हम बात करें महामारी बन चुकी है India के अंदर, काफ़ी सारे स्टेट हैं वहाँ पर तेज़ी से फैल रहा है और White Fungus वो भी स्टार्ट हुआ है, तो इसके भी आगे आने वाले में पता चलेगा कि किस तेज़ी से फैल रहा है और कैसे कैसे इसके हमें स्टेप उठाने हैं, ठीक है। तो गाइज आप लोग जो भी pdf वगैरह है आप मेरे से यहाँ से कनेक्ट हो सकते हो। ये है अपना जो टेलीग्राम चैनल है उसके थ्रू। इसके अलावा जो अपना फेसबुक चैनल है, जो फेसबुक ग्रुप है, इंस्टा ग्रुप है, तो गाइज वहाँ पर भी आप लोग कनेक्ट हो सकते हो, ठीक है। और दिस इज अबाउट मी। तो गाइज अब हम चलते हैं आगे हमारे मेन टॉपिक की तरफ कि है क्या ब्लैक और White Fungus, ये सारे एंगल हम कवर कर लेते हैं। दोनों कहाँ कहाँ इफेक्ट करते हैं। देखो गाइज काफ़ी सिमिलरिटीज़ भी है दोनों में। सिमिलरिटीज़ इसलिए हैं क्योंकि दोनों ही दोनों क्या फंगल डिजीज है, यानी फंगस से होने वाली बीमारी हैं। जैसे देखो बैक्टीरिया होता है वैसे वायरस होता है, उसी तरीके से एक फंगस भी चीज़ होती है बायोलॉजी में और उसकी वजह से फैलने वाली बीमारी है। गाइस जैसे आपने घर में अपन जो खाना वाना देखते हैं, कई दिन अगर पुराना हो जाता है, बासी खाना होता है एक दो दिन का, तो उसमें आपने देखा होगा कि फंगस लग जाती है। बेसिकली फंगस है वही आप समझ सकते हो कि उसकी वजह से डिजीज़ है वो फैलती है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं इन दोनों के बारे में क्या क्या है। सबसे पहले हम Black Fungus की बात करते हैं। देखो Black Fungus के लिए एक दूसरा वर्ड भी यूज करता है, वो है आपका यहाँ पे Mucormycosis वर्ड, ठीक है। तो याद रखना Mucormycosis वर्ड भी एक आपको मिलेगा या फिर Black Fungus मिले, दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है। गाइस ये मोस्टली दोनों के दोनों फंगल हम बात करें ब्लैक और व्हाइट हैं, ये उन लोगों को ज़्यादा इफेक्ट करते हैं जिनका इम्यून सिस्टम काफ़ी कमज़ोर हो।
मतलब जिनका इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर हो गया है, जो लोग ऑलरेडी बीमार हैं उनको ज़्यादा इम्पैक्ट करता है, ठीक है, क्योंकि जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग है उनको दिक्कत नहीं करती। लेकिन अब आप गाइस हम जानते हैं कि हमारे देश में Corona है, उसकी सिचुएशन भी काफ़ी मतलब बहुत ही ख़राब हो रखी है। ऐसे में गाइस Corona के जो पेशेंट रिकवर हो रहे हैं जैसे जैसे, इनकी एक तो इम्यूनिटी ऑलरेडी कमज़ोर होती है, तो वो लोग क्या है इसके सॉफ्ट टारगेट हो जाते हैं, ठीक है। नॉर्मली गाइस अगर हम बात करें तो जो हमारी Black Fungus है ना, ये मतलब रेयरली मिलता है, यानी नॉर्मली बहुत कम ही पाया जाता है India में। लेकिन अभी दिक्कत क्या है कि Corona की वजह से पेशेंटों में क्या है इम्यून सिस्टम कमजोर हो गया है, तो वो क्या है इसके जल्दी से शिकार बन रहे हैं, ठीक है। अब गाइस इस पे कई सारे इंपैक्ट आते हैं, मतलब कई सारे इसके इफेक्ट हैं, कई सारे इसके सिम्टम्स हैं, तो वो भी हम देखेंगे क्या क्या है। सबसे पहले हम बात करें यहाँ पर Black Fungus की, तो गाइस Black Fungus है ये हमारे इन्वायरमेंट में नॉर्मली जो फंगस है वो आपको मिल जाएगा, लेकिन ये नॉर्मली इफेक्ट नहीं करता अगर आपका इम्यून सिस्टम बहुत कमजोर है या फिर कोई ऐसा पेशेंट, कोई ऐसा पर्सन जो काफ़ी लंबे टाइम से बीमार चल रहा है, इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा खराब हो गया है, साफ सफाई का ध्यान नहीं रख रहे हैं, उन केसेज में ये इम्पैक्ट है वो करता है, ठीक है। अब गाइज हमारी बॉडी के अलग अलग पार्ट पे इंपैक्ट डालता है, जैसे कि हम बात करें ब्रेन के ऊपर भी इंपैक्ट डालता है, Black Fungus है, लंग्स पे भी इंपैक्ट डालता है, इसके साथ स्किन पे भी इंपैक्ट डालता है, और कहने वाला अलग अलग पार्ट्स पे इंपैक्ट है वो डालता है। तो हो सकता है कि कुछ लोगों की आई के ऊपर आपने इंपैक्ट देखा होगा तो उनकी आई आँख है वगैरह डॉक्टर को वो फिर सर्जरी से बाहर निकालनी पड़ जाती है अगर सिचुएशन काफ़ी एक्सट्रीम हो जाती है तो। यानी ब्रेन हुआ, आईज हुई, लंग्स हुए, स्किन हुई, अलग अलग पार्टों पर आपका ब्लैक फंगल है वो इम्पैक्ट है वो डालता है। ट्रांसमिशन की अगर हम इस बात करें, यानी कैसे प्रचार इसका जो फैलाव होता है, तो वह सबसे बड़ी बात इसकी यही है कि इन्वायरमेंट में नॉर्मली मिलता है, लेकिन जो सॉफ्ट टारगेट है, जो इजीली इसके लिए है, उनको ये जल्दी कैच कर लेता है, बाकी नॉर्मली इंपैक्ट है वो नहीं कर पाता, ठीक है। और खास चीज़ गाइस ये है कि ये ह्यूमन के अंदर स्प्रेड नहीं होता, ह्यूमन टू ह्यूमन का मतलब याद रखना है, यानी ये एक इंसान से दूसरे इंसान में स्प्रेड नहीं होता और ना ही इंसान से एनिमल में स्प्रेड होता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, आपको स्टेटमेंट मिल सकता है एग्जाम में भी है, किसी भी तरीके से, ठीक है। यानी कि ह्यूमन में ह्यूमन में स्प्रेड होता है क्या नहीं भैया। हाँ, सिचुएशन वो हो सकती है कि भाई कोई इंसान बहुत ही ज़्यादा कमजोर है, उसका इम्यून सिस्टम खराब है, उसको डिजीज हो रखी है और उसके साथ भी कोई इंसान वो रह रहा है जिसको क्या है बहुत ज़्यादा मतलब इम्यून सिस्टम खराब है, तो ऑब्वियसली उसको कैच कर सकता है, लेकिन नॉर्मली स्प्रेड नहीं होता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि इंसान से जानवर में, जानवर से इंसान में ये स्प्रेड है वो नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद में आगे हम बात करेंगे इसके सिम्टम्स की, तो देखो इसके सिम्टम्स काफ़ी सारे हैं। जैसे हो सकता है कि अगर फेस पे इंपैक्ट डाल रहा है तो गाइस फेस पे स्वेलिंग आ जाएगी, आंख के अगर आसपास के एरिया में इंपैक्ट डाल रहा है तो आंख के आसपास एरिया में सूजन आ जाएगी, आंखों में आप देखने में दिक्कत आएगी, हो सकता है कि धुंधला दिखाई दे, हो सकता है कि डबल देखना शुरू हो जाए, हेडेक है वो भी आपको देखने को मिलेगा। यानी अगर ब्रेन पे इंपैक्ट डाल रहा है तो हेडेक जैसी सिचुएशन भी देखने को मिलती है। एक चीज़ बता दूँ कि गाइस इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है टाइम पर होते हुए। अगर आपने टाइम पे ट्रीटमेंट नहीं करवाया किसी भी पर्सन ने तो गाइस हो सकता है कि उसका वो बॉडी पार्ट शरीर से अलग करना पड़े। जैसे काफ़ी सारे लोगों ध्यान नहीं देते तो उनकी आंखों में सिचुएशन ज़्यादा खराब हो जाती है, तो उनकी आंखें वगैरह भी फिर बाहर निकालनी पड़ती है, ठीक है। इसके साथ ही गाइस जैसे गले में है वो पेन होना शुरू हो जाता है, अगर लंग्स पे भी इंपैक्ट ये डालता है, कई बार फीवर भी होती है, पेट में दर्द भी होता है, वोमिटिंग जैसे भी फील होता है, ब्लीडिंग वगैरह ये भी हमें देखने को मिलती है। कहने का मतलब क्या है, बॉडी के जिस पार्ट पे इंपैक्ट डालेगा वहाँ पर उसी तरह के सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं। और गाइस कुछ सिम्टम्स ऐसे हैं देखो, जैसे कि जो हम Corona में भी बोल सकते हैं, वायरल के भी होते हैं, तो कई बार क्या पता नहीं चलता है इंसान को कि भाई है या नहीं है, लेकिन गाइस सिचुएशन बहुत जल्दी खराब हो जाती है, तो टाइम पे रहते हुए इस चीज़ का ध्यान है वो रखना चाहिए। और सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है साफ सफाई। सैनिटेशन काफ़ी अहम चीज़ है गाइस डिजीज़ को रोकने के लिए, और ये डिजीज़ आपका सैनिटेशन काफ़ी बड़ा रोल निभाता है यहाँ पर। फिर बात करते हैं प्रिवेंशन की, बचाव क्या है। तो गाइस सबसे बड़ी बात तो यही है कि पानी वगैरह जो भी गंदी साइट है उनसे आपको दूर रहना चाहिए, और डस्ट वगैरह है, मतलब ऐसा एरिया जहाँ पे पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा है, जहाँ पे डिजीज ज़्यादा स्प्रेड हो सकती है, उन एरिया से बचना चाहिए। इसके साथ ही हम बात करें तो जहाँ पे मिट्टी की क्वालिटी काफ़ी ख़राब है उन एरिया से हमें बचना चाहिए। खास बात क्या है गाइस, इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है, यानी एंटी फंगल मेडिसिन आती है मार्केट में, उसके द्वारा इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है। हाँ, कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डाल दिया तो गाइस उस केसेस में सर्जरी की यानी ऑपरेशन, चीरफाड़ वगैरह की भी जरूरत है वो पड़ती है। तो गाइस ये था आपका ब्लैक फंगल। Black Fungus क्या है तो मैंने आपको बता दिया क्या क्या सिम्टम्स हैं, कैसे ये इंपैक्ट है वो करता है। अभी देखो हमारे देश के काफ़ी सारे स्टेट हैं उनमें केसेस बढ़ते जा रहे हैं, जैसे कि राजस्थान गवर्नमेंट है, इसने इसको महामारी है वो डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है, endemics को डिक्लेयर कर दिया है कि भैया काफ़ी ज़्यादा सिचुएशन खराब होती जा रही है, तो ये आपको थोड़ा सा याद रख लेना है। फिर हम बात करते हैं White Fungus की, या व्हाइट फंगल क्या चीज़ है। देखिए गाइस COVID-19 के पेशेंटों में ये ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि गाइस इसका जो इम्पैक्ट है ना वो बहुत ज़्यादा है और ये बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। यानी Black Fungus के कंपेरिजन में White Fungus ज़्यादा नुकसानदायक है, इसीलिए सरकार को चिंता हो रही है कि भैया एक तो ऑलरेडी Corona आ रखा था, ऊपर से ब्लैक फंगल आ गया और ऊपर से आपका व्हाइट फंगल आ गया, यानी एक तो करेला और एक नीम चढ़ा वाली कहानी हो रखी है कि सिचुएशन पे सिचुएशन क्या खराब होती जा रही है। देखो गाइस ब्लैक फंगल दोनों के दोनों वैसे तो खतरनाक है नो डाउट, लेकिन गाइस ब्लैक फंगल का इलाज पॉसिबल है, व्हाइट का भी पॉसिबल, लेकिन व्हाइट का इंपैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ता है, यानी इससे ज़्यादा नुकसान होता है क्योंकि ये हमारे शरीर के इंटरनल जो ऑर्गन्स है ना उनको फेल कर देता है। अब भैया अगर बॉडी के ऑर्गन्स अंग ही खराब हो जाएंगे, किडनी खराब हो गई, लीवर खराब हो गया, तो दिक्कत ज़्यादा होगी ना, सीधी सी बात ही है, इसलिए इसके नुकसान बहुत ज़्यादा है, ठीक है। क्योंकि जो व्हाइट फंगल होता है ना, क्या करता है हमारे शरीर के जो बॉडी पार्ट्स है ना उनके ऊपर अटैक करता है और उसको क्या है एक तरीके से आप बोल सकते हो कि पैरालिसिस करता है, यानी वो काम नहीं करते, वो खराब हो जाते हैं काम करने से। तो बॉडी पार्ट काम नहीं करेंगे तो आपको पता है ऑब्वियसली सिचुएशन क्या है ज़्यादा गंभीर आ जाएगी। तो मोस्टली वो लोग जिनके अगर किसी बॉडी पार्ट में दिक्कत है, ऑलरेडी उनका ट्रीटमेंट चल रहा है, वो क्या है इसके सॉफ्ट टारगेट है, प्लस में इम्यून सिस्टम कमजोर है तो डेफिनेटली शिकार हो जाएंगे। इसलिए गाइस याद रखना है कि व्हाइट फंगल है वो थोड़ा ज़्यादा नुकसानदायक है। White Fungus के लिए आपको एक नाम मिल जाएगा हिंदी में या इंग्लिश में, इसका दूसरा नाम वो है गाइस कैंडिडियासिस, ठीक है। अब गाइस अगर हम बात करें तो बेसिकली फंगस कई टाइप का होता है, तो एक कैंडिडियासिस टाइप का एक फंगस होता है, क्या मतलब कैंडिडियासिस नाम का एक फंगस होता है, उसकी वजह से आपका White Fungus है वो फैलता है, ठीक है।
तो ये आपको याद रखना कि फंगस एक है जिसका नाम है बेसिकली कैंडिडा भी बोलते हैं उसको या कैंडिडासिस भी बोलते हैं। तो दोनों याद रखना कि एक फंगल है उसकी वजह से फैलता है। तो ये दोनों नाम याद रखना कि वो किसकी वजह से हो रहा है, व्हाइट वाला, और ब्लैक वाला किसकी वजह से हो रहा है। अगर हम बात करें तो गाइस नॉर्मली जो ये हमारा फंगल है ये आपको स्किन वगैरह पे मतलब बॉडी वगैरह पे मिल जाता है नॉर्मली, लेकिन इम्पेक्ट कब डालता है, जब आपका इम्यून सिस्टम कमजोर हो गया हो। यानी अगर कोई पर्सन जिसकी इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाएगा तो ये क्या है उसके शरीर के अंदर एंट्री करके और फिर उसके जो फेफड़े लंग्स वगैरह हैं, किडनी वगैरह है, उनको डैमेज करना शुरू कर देता है और फिर क्या है वो ऑर्गन्स क्या है फेल हो जाते हैं, काम करना बंद करते हैं और फिर इंसान की डेथ भी हो सकती है। तो इसमें गाइस इलाज तो पॉसिबल है लेकिन टाइम पर होते हुए देखेंगे कि इसका डायग्नोस वगैरह भी कैसे किया जाता है। अगर हम बात करें तो गाइस ये हमारे इंटरनल ऑर्गन, किडनी हुआ, हार्ट हुआ, ब्रेन हुआ, इन पे इंपैक्ट डालता है। अब आप जानते हो कि हमारे इंटरनल ऑर्गन क्या है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो गाइस वहां पर थोड़ी सी भी गड़बड़ हुई तो समस्या आ जाएगी। और किडनी हुआ, लीवर हो गया, हार्ट हो गया, ब्रेन हो गया, ये सारे केस के सॉफ्ट टारगेट है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं इसके कॉजेज की। तो कॉजेज की बात यही है कि लो इम्यूनिटी वाले, जिनका इम्यून सिस्टम बहुत कमजोर है, वो इसके क्या है सॉफ्ट टारगेट है। इसके बाद में और अगर हम बात करें कि गंदा पानी वगैरह है वहां पर भी क्या है इजी लोगों को इम्पेक्ट है वो करता है। बच्चे हुए, इसके साथ ही हम बात करें वुमेन है, वो इसके क्या है सॉफ्ट टारगेट है। इसके साथ और अगर हम बात करें तो गाइस एक खास चीज़ ये है कि जो लोग ऑलरेडी बीमार हैं, यानी जिनमें प्री एग्जिस्टिंग मेडिकल ट्रीटमेंट चला उनका, जैसे कि हम बात करें किसी ने किडनी ट्रांसप्लांट कराई है, कोई डायबिटीज़ का पेशेंट है, कोई किसी को एड्स है, किसी को और तरह कोई बीमारी चल रही है, यानी पहले से बीमारी है, ट्रीटमेंट चल रहा है, वो इसके टारगेट तैयार है, यानी सॉफ्ट टारगेट को जल्दी कैच है वो यहाँ पर कर रहा है। सिम्टम्स की बात करें तो गाइस White Fungus है ये आपका नॉर्मली इतना इजीली डिटेक्ट हो नहीं पाता है, क्योंकि इसका जो सिम्टम्स है ना वो क्या बॉडी के इंटरनल पार्टों पे होते हैं, तो बाहर से कम दिखता है, लेकिन फिर भी कुछ सिम्टम्स हैं जो हमें पता चल सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो गाइस इसमें भी स्वेलिंग आती है बॉडी के पार्ट पर, इसके साथ बॉडी पेन होने शुरू हो जाता है। अगर हम बात करें तो प्राइवेट पार्ट पर भी इंपैक्ट डालता है, ऑर्गन पे भी इंपैक्ट डालता है, किडनी पर भी इंपैक्ट डालता है, आंखों पर भी इंपैक्ट डालता है, लंग्स पर भी इंपैक्ट है वो डालता है। यानी हमारे अलग अलग जो बॉडी पार्ट्स है यहाँ पर ये इंपैक्ट डालता है। ये चीज़ आपको थोड़ी याद रखनी है। डायग्नोसिंग और ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें कि इसका रोग निदान क्या है, उपचार क्या है, तो गाइस एक्सरे और एक कंप्यूटर टोमोग्राफी की बात होती है। कंप्यूटर टोमोग्राफी को बोलते हैं हम सीटी स्कैन। गाइस एक्सरे तो नॉर्मली आपको पता ही है, और सीटी स्कैन है ये भी क्या आप बोल सकते हो एक थ्री डी एक्सरे है, यानी इसमें क्या होता है बहुत सारे एक्सरे जाते हैं। आपने कभी देखा होगा सीटी स्कैन का जो एक आता है ना वो पेपर्स आता है, उसमें देखा होगा आपने बहुत सारे एक्सरे होते हैं छोटे छोटे। तो बेसिकली ये सीटी स्कैन होता है ना, इसका मतलब होता है कंप्यूटर टोमोग्राफी। और गाइस ये क्या होता है हमारे शरीर के अलग अलग एंगल से क्या एक्सरे लेते हैं, तो पता चलता है कि हाँ भैया यहाँ पर दिक्कत है, यहाँ पर नहीं है। तो याद रखना कि इसको डायग्नोस करने के लिए सीटी स्कैन या एक्सरे की हेल्प है वो ली जाती है, ठीक है। और इसके बाद में एंटी फंगल मेडिसिन है वो दी जाती है ट्रीटमेंट के लिए। लेकिन अगर वही बात है गाइस, अगर ऑर्गन ही फेल हो गए तब क्या सिचुएशन ज़्यादा खराब हो जाती है, क्योंकि एक तो इंसान का इम्यून सिस्टम खराब है, ऊपर से बीमार हो रखा है और ऊपर से ऑलरेडी समस्या आ गई, तो गाइस ऐसे में दिक्कत बढ़ जाती है।
ठीक है, अगर हम बात करें प्रिवेंशन की तो गाइज वही बात है, साफ सफाई का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सैनिटेशन ज़रूरी है। और अगर कोई इंसान पहले से बीमार है तो वो सॉफ्ट टारगेट, तो उसको क्या है इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो मैंने यही है कि बचाव ही इलाज आपको बताया। तो गाइज आज के इस आर्टिकल में मैंने आपको बताया कि व्हाइट और Black Fungus है, ये दोनों हमारे लिए कैसे नुकसानदायक हैं और अभी India की सिचुएशन क्या है, दोनों में खराब होती जा रही है। अब आपको I think इस आर्टिकल से समझ में आ गया होगा कि White Fungus है, व्हाइट फंगल ज़्यादा नुकसानदायक क्यों है, क्यों? क्योंकि वो बॉडी के जो इंटरनल ऑर्गन्स है ना उन पे इम्पेक्ट करता है सीधा ही, तो वहां से ज़्यादा नुकसान वो होता है। ट्रीटमेंट दोनों का पॉसिबल है, लेकिन बात वही है कि टाइम पर होते हुए, अगर टाइम पर ट्रीटमेंट होगा तो। अब अगर लोगों को क्या है, देखो अभी आपको पता है कि जो मौसम है, वेदर है, वो भी क्या थोड़ा चेंज हो रहा है, बारिश का मौसम आ रहा है, तो ऐसे में क्या है कि नॉर्मल वायरल वगैरह भी हो जाता है लोगों को, तो उनको पता नहीं लग पाता कि भैया बीमार हुए किसकी वजह से हैं, तो वो लोग क्या बात पहले ध्यान देते नहीं है और बाद में सिचुएशन जब खराब होती है तब पता चलता है कि अच्छा भाई इतना बड़ा रायता फैल गया। तो गाइस इसीलिए कोई भी अगर ऐसा सिम्टम्स लगे तो गाइस डॉक्टर वगैरह को पहले कंसल्ट करना चाहिए। अगर आप में पहले से कोई डिजीज वगैरह है किसी भी पर्सन में, तो गाइस इन दोनों ही फंगल का ध्यान रखना, क्योंकि ये भी काफ़ी तेजी से स्प्रेड होते जा रहे हैं। और देखो सिचुएशन ज़्यादा खराब नहीं हो, कहते हैं ना कि टाइम पर ही इलाज करवा लेना चाहिए, बचाव इलाज वाली सिचुएशन है। तो I hope कि आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ठीक है गाइस, तो आज की डिस्कशन में इतना ही है। Thank you.